हर महीने का अंतिम रविवार सुबा के ग्यारा बजे एक आवाज जो बन गई देश की आवाज मेरे प्यारे देश स्वासियों, नमस्कार जहां होती है देश के सम्मान की बात, देश वासियों के मन की बात मुझे इस बात के भी खुशी है कि मन की बात के सौवे एपिसोड को लेकर देश के लोगों में बहुत उत्सा है 3 अक्टूबर 2014 को जब प्रधान मंत्री नरींद्र मूदी ने रेडियो पर पहली बार मन की बात की थी तब शायद ही किसी को अंदाजा था कि ये जनता से सीधे समवात का इतना पावर्फुल माध्यम बन जाएगा मन की बात, यानि देश की बात खादी की बिक्री का किर्टिमान हो या फिर मेकेन इंडिया खिलोनों का फ्रिकॉर्ड एक्सपोर्ड मन की बात ने देश के सपनों को नई उडान दी एक भारत श्रेष्ट भारत का द्वश लहराना हो या देश के अंसंग हिरोज को सम्मान किसे के लिए ये उम्मीदों की बात है तो कईयों के लिए होसलों का साथ है मन की बात को जनजन की बात बनने में ज्यादा समय नहीं लेगा पियम मोदी की अपील और आहवान ने नए जनान दोलनों को जन्द दिया बात फिर चाहे स्वच्चता की हो या स्वेच्छा से लपीजी सबसीडी छोड़ने की कैशलेस एकॉनमी बनाने का आहवान हो या फिर बेटियों की रक्षा और हक्त की बात मन की बात ने सबके प्रयासों से आत्म निर्भर भारत अभियान को आगे बढ़ाया तो ये देश की विजह यात्रा के साथ सेलिब्रेशन और साथ ही मिलकर सौ वर्षों की सबसे बड़ी चुनाउते का सामना करने का जरिया भी बना मेरे देश्वासियों जब तक हम चलने का संकल्प नहीं करते हैं हम खुद खड़े नहीं होते हैं तब रास्ते दिखाने वाले भी नहीं मिले हमें उंगली पकेड़े चलाने वाले नहीं मिले के चलने की शुरुवात हमें करनी पुरेगी है ये सारा मेरा बाच्चित करने का इरादा एक ही है आओ, हम सब मिल करते हैं अपनी भारत माताजी सेवा करें हम देश को नई उचाहियो पढ़ने जाओ मन की बात 22 भारती भाषाओं, 29 बोलियों और अंग्रेजी के अलावा, 11 विदेशी भाषाओं में भी प्रसारित होता है एक राश्टरिय सर्वे के मताबिक देश के करीब 96 प्रतिशत लोग मन की बात कारिक्रम के बारी में जानते हैं 100 करून से ज्यादा देशवासियों ने मन की बात कम से कम एक बार सुना है 65 प्रतिश देशवासी हिंदी में तो 35 प्रतिशत लोग शेत्तुरिय भाषाओं या अंग्रेजी में ये कारिक्रम सुनते हैं सर्वे के मताबिक 63 प्रतिशत लोग ये मानते हैं कि मन की बात के चलते सरकार को लेकर उनका द्रिष्ट कून सकारात्मक हुआ है 55 फीसदी लोगों ने ये माना कि कारिक्रम के चलते वो पहले से ज्यादा जिम्मेदार और बहतर नागरिक बने है कम्यूनिकेशन के दुनिया में इस कारिक्रम ने नए मान दंड गड़े तो इसके माध्यम से देशवासियों के सुझाव सीधे पियम मोदी तक पहुंचे सौवे एपिसोड तक के अनुवरत सफर में मन की बात ना सिर्फ विकसित होते देश की विकास यात्रा को गति दे रहा है बलकि भारत वासियों के संकल्प की सिध्धी का माध्यम भी बन रहा है